नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिना वीजा के भारतीय कौन-कौन से ऐसे देश हैं जहां पे वो आसानी से घूम सकते हैं। पूरी दुनिया Corona के कहर से ग्रसित रही। पिछले दो सालों तक दुनिया के लोगों के मन में एक डर समाया रहा। Corona के कारण एक तरह से पूरी दुनिया मानो बंद सी हो गई थी, लेकिन अब जब Corona के मामलों में कमी आई है तो एक बार फिर से लोगों ने घूमने फिरने की तैयारी शुरू कर दी है। ऐसे में आइए जानते हैं, अगर आप विदेश में घूमने का प्लान बना रहे हैं तो कहां-कहां जा सकते हैं, वो भी बिना वीजा के। तो सबसे पहले बात करते हैं भारत के पड़ोसी देश भूटान के बारे में। अगर आप कम बजट में विदेश घूमने की इच्छा रखते हैं तो भूटान आपके लिए सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकती है। यह पर्यटन के हिसाब से काफ़ी पसंदीदा जगह है। यहाँ जाने के लिए भारतीयों को वीज़ा की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पर जाने के लिए अगर आपके पास पासपोर्ट है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप दूसरी किसी भी वैध आईडी के साथ आप वहाँ पे घूमने जा सकते हैं। यह दुनिया के खुशहाल देशों में से एक देश है। यहाँ आप अपने आप को प्रकृति के काफ़ी करीब होने का एहसास करेंगे। और हाँ, यहाँ घूमने के लिए आपको टूरिस्ट परमिशन लेना ज़रूरी है। अगर आप भूटान जाएँ तो पारो, दोचुला पास, हा वैली, पुनाखा जोंग, तकसांग, लहखांग जैसे जगहों पर जरूर जाएं। भूटान के बाद अब हम बात करते हैं इंडोनेशिया की। यहाँ भी घूमने के लिए आपको वीज़ा की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर आप बिना वीज़ा के तीस दिनों तक आसानी से घूम सकते हैं। अगर आप प्रकृति से प्रेम करते हैं तो यह देश आपके लिए काफ़ी पसंदीदा होने वाला है। इस देश में कई ऐसी जगह हैं जहां आप घूमने जा सकते हैं। बता दें कि यहां विश्व के दूसरों देशों से लोग खूब घूमने आते हैं। आपको अगर ट्रेडिशनल आर्ट गैलरीज और स्वादिष्ट खाने का आनंद लेना चाहते हैं तो आप इंडोनेशिया जरूर जाएं। अगला जो देश है वो है हैती। यह देश अपने प्राचीन संस्कृति और अपनी परंपराओं के लिए जाना जाता है। यहाँ भी भारतीय वीज़ा फ्री है। साथ ही साथ यहाँ टूरिस्ट फीस देनी होगी। अगर आप हैती में घूमना चाहते हैं तो आपके पास वैध पासपोर्ट, रुकने की सारी डिटेल और वापस आने का भी टिकट होना जरूरी है। हैती में घूमने वाले जगहों में Citadelle Fort, Sanssouci Palace, Port au Prince, Amiga Island, Basin Blue का आनंद आप यहाँ पे उठा सकते हैं। भारत के एक और पड़ोसी देश जहां आप कम पैसे में आसानी से घूम सकते हैं और वो है नेपाल। यहां जाने के लिए आपको वीज़ा की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यहां आप बिल्कुल फ्री में घूम सकते हैं, बस आपके पास ID proof होना चाहिए। बता दें कि देश हिमालय की गोद में बसा है, यानी कि नेपाल जो है हिमालय की गोद में बसा है। यहाँ आप प्रकृति के काफ़ी पास होने का एहसास करेंगे। बता दें कि नेपाल भारतीयों की पहली पसंद हो सकती है। अगर आप नेपाल घूमना जाना चाहते हैं तो आप काठमांडू, पोखरा, स्वयंभूनाथ मंदिर, भक्तपुर, लुम्बिनी और चितवन नेशनल पार्क जरूर जाएं। नेपाल के बाद आप सामोआ में घूमने जा सकते हैं। आप सामोआ में घूमने जाने के लिए यहाँ आपको बिना वीज़ा के आप आसानी से घूम सकते हैं। यह देश अपनी खूबसूरती और लजीज पकवान के लिए जाना जाता है। यहाँ जाने के लिए पासपोर्ट की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आपके पास ज़रूरी डॉक्यूमेंट होने चाहिए। साथ ही साथ ही साथ आपके पास जो है वापस आने का भी टिकट होना चाहिए। अगर आप सामोआ में जाते हैं तो आप एपिका, लोटागाफा, लालोमाऊ सिवाय के साथ साथ स्टीवेंस म्यूजियम के साथ साओला कल्चर विलेज को ज़रूर घूमें। आप यहाँ भी अपने आप को काफ़ी आनंदमय महसूस करेंगे। अगर आप घूमने के शौकीन हैं तो आप मॉरिशस जा सकते हैं। पर्यटन के लिहाज से यह देश भी काफ़ी लोकप्रिय है। बता दें कि यहाँ लोग हनीमून के लिए खूब आते हैं। अगर आपके पास भारतीय पासपोर्ट है तो आप मॉरिशस में भी आप बिना वीज़ा के घूमने जा सकते हैं। साथ ही साथ आपके पास लौटने के लिए टिकट होना चाहिए। यहाँ अगर आप जाते हैं तो आपके पैकेट में बैलेंस होना चाहिए, क्योंकि यह दुनिया के सबसे धनी देशों में से एक देश है और यहाँ आप पैसे उड़ा सकते हैं। अगर आप मॉरिशस में हैं तो आप Black River Gorges National Park, Wells Mere Plage Beach, Sir Seewoosagur Ramgoolam Botanical Garden, Chamarel, Two Oaks beaches और ले मार्क वेंट में घूमने जाएं। इन सभी देशों के अलावा आप फारस की खाड़ी में आने वाले देशों में आप e-visa के साथ घूमने जा सकते हैं। साथ ही साथ Iran, Myanmar, Georgia, Zimbabwe, Mauritius, Kazakhstan, Uganda और वियतनाम के साथ साथ आप श्रीलंका भी e-visa के साथ घूमने जा सकते हैं। तो ये थे वो देश जहां भारतीय बिना वीज़ा के घूमने जा सकते हैं। इन दिनों Corona के मामलों में कमी है, तो अगर आप घूमने का प्लान बना रहे हैं और जीवन का आनंद उठाना चाहते हैं तो इन देशों में ज़रूर जाएं। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।